Hi everyone, welcome back to my channel. New video में खुश आमदीद करती हूँ आपको और अस्सलाम वालेकुम के साथ। आज बैठी हुई थी, भूख लग रही थी, चार बजे का टाइम है और सोच रही थी कि क्या बनाऊँ, तो सोचा कि क्यों ना मैं हंटर बीफ का सैंडविच बनाऊँ। तो चलें स्टार्ट करते हैं। मैं इसको दो तरीके से बनाऊँगी, एक में मैं चीज़ डालूँगी, दूसरा मैं सिंपल बनाऊँगी, तो दोनों का तरीका आपको बताऊँगी। पैन में मैंने बिल्कुल थोड़ा सा ऑयल डालना है। ये जो मेरे पास हंटर बीफ है ये बिल्कुल रेडी है, ये आपको मार्केट से रेडी भी मिल जाएगा और अगर आप कहेंगे तो मैं आपको इसकी रेसिपी भी बता दूंगी। इसकी रेसिपी काफ़ी मुश्किल है और मेरे तो हस्बैंड ये ज़्यादातर बना बनाया लेकर आते हैं और मैंने फ्रीज़ कर देती हूँ, तो ये कोई दावत भी होती है तो चल जाता है, या कि इस तरह का कोई स्नैक बनाना होता है तो वो भी मैं बना लेती हूँ, जैसे सैंडविच या बर्गर में भी यूज़ हो जाता है। ये ऑलरेडी कुक्ड होता है, मेरे पास ये बिल्कुल कुक्ड है। मैं इसे सिर्फ, ये बहुत ही पतला सा होता है इसलिए इसका थोड़ा इशू ये होता है कि ये टूटने लगता है। मैं इसे, क्योंकि ये ऑलरेडी कुक है, मैं इसे दोनों तरफ से सिर्फ अच्छे तरीके से गर्म कर लूँगी और हल्के से ऑयल में इसको फ्राई कर लूँगी और मेरा जो सैंडविच है वो बहुत झटपट बन जाएगा। मैं इसे थोड़ा सा स्पाइसी बनाना चाह रही हूँ, इसलिए मैंने इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी सुर्ख मिर्च इसके ऊपर मैंने डाली है, तो इससे ये ज़रा चटपटा सा हो जाएगा, क्योंकि कुछ चटपटा सा खाने का इरादा बन रहा है। और साथ में आपके साथ चिट चैट भी होगी, मज़ेदार वाली बातें भी होंगी। और देखें ये इस तरह जब आप इसको पलटेंगे ना तो ऑलरेडी, क्योंकि ये माशाल्लाह बहुत मेहनत के साथ बनता है हंटर बीफ जो मार्केट में बनता है, तो ये काफ़ी मतलब एक तो एक्सपेंसिव भी होता है और दूसरा ये कि ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। मुझे भी ये बहुत ज़्यादा पसंद है, अमूमन मैं घर में ये रखती ही हूँ हंटर बीफ। अच्छा, मेरा जो बीफ था हंटर बीफ वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। बेड ब्रेड के जो है वो स्लाइसेस के कॉर्नर्स हमने काट लेने हैं, ये संभाल के रखिएगा, बिल्कुल वेस्ट मत कीजिएगा। इससे ब्रेड क्रम्स बनाकर आप फ्रीज़ कर सकते हैं। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको वो बनाना भी बता दूंगी, बट मैंने अगर इस मैं इस तरह के जब रेसिपीज़ बनाती हूँ तो ये कुछ जो चीज़ें इसकी बच जाती हैं मैंने बहुत संभाल के रख देती हूँ। अच्छा, मैं इस पर थोड़ा सा केचप यूज़ करूँगी, मुझे केचप बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। मैं थोड़ा सा लाइट सा केचप जो है वो इसके एक साइड पे लगाऊंगी, दूसरी साइड पे मैं इसके मोयोनीज़ लगाऊंगी। आपकी चॉइस है कि आप मोयोनीज़ लगाते हैं, ग्रीन चटनी लगाते हैं, वो आपकी चॉइस है। मैंने एक तरफ इसकी केचप लगाई है, दूसरी तरफ मैं इसके मोयोनीज़ लगाऊंगी। और ये काफ़ी प्रेस करने के बाद निकली थी, बड़ी जान लगानी पड़ी इसके और प्रेस करने में मुझे। और ये देखें जल्दी जल्दी से, ताकि वीडियो बहुत लंबी ना हो जाए।
दोनों तरफ से हम दोनों पीसेस पे हमने लगा लिया, एक पे केचप और एक पे मायोनीज़। और फिर हमने ये जो हंटर बीफ फ्राई किया था इसे हमने रख दिया। मैं हाथों का इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि मुझे हाथों के बगैर जो वो स्पून से स्पून से काम करना बड़ा ही मुश्किल लगता है, पर मैं हाथों का भी साथ साथ इस्तेमाल करती हूँ। अच्छा, इस तरह से आपने इसे अच्छे तरीके से पूरे ब्रेड पर जो है वो फैला लेना है और हल्का सा प्रेस करना है। चीज़ स्लाइसेस के बारे में बताती चलूँ, मैंने चीज़ स्लाइसेस थोड़ी देर पहले बाहर निकाल के रखा था कि रखा था बनाने के लिए कि सैंडविच बनाने, तो वो थोड़ा मेल्ट हो गया था। आप इसको जब बनाने लगें तो फ्रीज से उसी वक्त निकालिएगा तो ये इस तरह टूटेगा नहीं जिस तरह ये मेरा टूट रहा है, क्योंकि ये बाहर पड़ा हुआ था रूम टेम्परेचर पर, तो इसलिए ये थोड़ा मेल्ट हो गया और ये निकलने में जो है वो रैपर से मुझे मुश्किल हो रही थी। बट मैंने कहा चलें कोई बात नहीं, चटपटी सी रेसिपी तो बना बता रही हूँ ना आपको, आपने बनानी है और मुझे बताना है कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी, बनाइएगा। और ये देखें इस तरह से आपने दोनों प्रेसेस को, मैं पीसेस को ब्रेड के हल्का सा प्रेस कर देना है और अब हम इसे कर लेंगे गोल्डन सा फ्राई यमी कलर का। आपकी चॉइस है, अगर आप डार्क कलर पसंद करते हैं तो थोड़ा ज़्यादा क्रिस्पी कर लीजिएगा। मुझे बहुत ज़्यादा रेड कलर नहीं पसंद, तो मैं इसे ये देखें इस तरह हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए, क्योंकि चीज़ को थोड़ा सा मेल्ट होना है। ऑलरेडी मेरी चीज़ मेल्ट हो चुकी है, बट फिर भी थोड़ा सा चीज़ मेल्ट होगी इसमें। और इस तरह से दोनों साइड से आपने इसको दबा दबा कर ये इस तरह से देखें मैंने इतना किया है। अब आपकी चॉइस है कि आप इस पर इसको और कितना गोल्डन करना चाहते हैं। क्रिस्पी हो जाए बस इनफ हो जाता है इतना, वो टेस्ट में बहुत मज़ा करता है। इस टाइम लग रही है बहुत ही ज़बरदस्त वाली भूख, क्योंकि दोपहर में खाना भी नहीं खाया था, इसी चक्कर में कि सैंडविच बनेगा तो वही खाना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा खाना नहीं खाना है, मोटा हो जाता है इंसान। तो मैं बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हूँ कि इस तरह की कोई हैवी चीज़ अगर खा रहे हैं तो थोड़ा सा ब्रेक के साथ खाया जाए। ये देखें इस तरह से मैंने इसे उतार लिया है, ये बिल्कुल जला नहीं है, इसका बड़ा प्यारा सा कलर है। और अब मैं इस तरह दूसरा भी फ्राई कर लूँगी। ये देखें दूसरा भी मेरा फ्राई हो रहा है, वो मैंने चीज़ के साथ बनाया था और ये वाला जो है ये मैं सिंपल बना रही हूँ। इस तरह से आप इसके कॉर्नर काट लें और केचप, अच्छा वो मैंने केचप के साथ बनाया था, ये मैं सिर्फ मायो के साथ बना रही हूँ, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा झटपट बन जाएगा, बस आपने दोनों पीसेस पे मायो लगाना है, बीच में आपने इसके हंटर बीफ डाल देना है, प्रेस करना है हल्का सा दोनों हाथों से और इसको पैन में सेक लें। अच्छा इस तरह भी आप कर सकते हैं और अगर आप इसको सैंडविच मेकर में करना चाहेंगे तो सैंडविच मेकर में कर लें, बट मैं थोड़ा जल्दी में थी तो मैंने इसीलिए इसको पैन में ही करना पसंद किया। ये इस तरह से देखें, और इसको भी मैं इसको फ्राई कर लूँगी हल्का सा। अगर ऑयल नहीं भी डालेंगे तो इनफ है, क्योंकि जिस जो हमने हंटर बीफ फ्राई किया है तो वो पैन में इतना है कि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगा। मैंने इसमें नहीं डाला था ऑयल, वो बहुत ऑयलिंग वाला भी अच्छा नहीं लगता, उसमें मज़ा नहीं आता। ये देखें, अब अपने हिसाब से इसकी कटिंग कर सकते हैं जिस तरह आपको पसंद है। मैं आपको इस तरह की कटिंग करके बता रही हूँ। अच्छा देखें, ये थोड़ा सा मेरा साइड से निकल रहा था क्योंकि जो हंटर बीफ होता है वो रे, रेशा, जो मटन का रेशा होता है ना, रेशे वाला इसमें गोश्त यूज़ किया जाता है, क्योंकि इसको बिल्कुल शामियों की तरह मेल्ट तो किया नहीं जाता, तो इसमें इसके रेशे जो थे वो कटने में थोड़ा मुश्किल हो रही थी मुझे काटने में। बट ये बहुत मज़े का सैंडविच बनता है और जिसको कहते हैं फुल ऑफ प्रोटीन और बहुत हेल्दी सैंडविच जिसको आप कहते हैं। ये देखें इस तरह से। इंशाअल्लाह नेक्स्ट आपको रेसिपीज़ में दो तीन किस्म के सैंडविचेस और भी बताना बताऊंगी। फ़िलहाल आपने ये वाला सैंडविच ट्राई करना है और मुझे बताना है कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जाएं मेरा चैनल विज़िट करें, बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस आपका इंतज़ार कर रही है। और जैसे कि मैं हर वीडियो में कहती हूँ कि चलें मैं ये खाने लगी हूँ तो मैं आपको भी दावत देती हूँ, आए मेरे साथ और ये यमी सा हंटर Beef Sandwich जो है वो मेरे साथ आप भी ट्राई कीजिएगा। शाद रहें, आबाद रहें, अपने घर में अपने प्यारों के साथ, बहुत सारी दुआओं के साथ। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।